जब आप फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहे हैं, इरिटेट फील कर रहे हैं, इम्पेशेंट, ऐसी वाली अगर आपकी कुछ फीलिंग्स हैं, आपका इमोशनल सेट पॉइंट अगर ऐसा कुछ है, तो देखिए आपको क्या ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप फ्रस्ट्रेटेड ज़्यादा हैं तो आपको अभी ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आप अच्छी फीलिंग्स पर ध्यान दें, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप नेगेटिव चीज़ों को लेके उनमें पॉजिटिविटी सोचें, इस हालत में आप नहीं हैं, क्योंकि आप ऑलरेडी फ्रस्ट्रेटेड हैं, आपको ऑलरेडी सारी चीज़ें नेगेटिव ही दिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करने होते हैं, the book of positive aspect, इस प्रोसेस को आप फॉलो कर सकते हैं। और इसका जो इमोशनल सेट पॉइंट है, जाहिर सी बात है पहला सेट पॉइंट जो है वो वन है। अगर आप हाईएस्ट वाइब्स में हैं, यानी कि जॉय नॉलेज, अगर देखिए अगर आप वन पर हैं तो आप सारे के सारे प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं, वो उसको आप छोड़ दीजिए। मेनली चीज़ें ये हैं कि अगर आपका इमोशनल सेट पॉइंट टेन पर है, यानी कि फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन, इम्पेशेंस वाली फीलिंग्स आपके अंदर हैं, तो आप इस प्रोसेस को फॉलो करके अपनी वाइब्स को बढ़ा सकते हैं, अपने रेजिस्टेंस को कम कर सकते हैं। तो चलिए आइए डिस्कस करते हैं आज का हमारा process, process eight, the book of positive aspects, and we are discussing from the book Ask and It Is Given, written by Esther and Jerry Hicks, teachings of Abraham Hicks. और दोस्तों अभी हम जो प्रोसेसेस डिस्कस कर रहे हैं वो हमारे रेजिस्टेंस को कम करने के लिए। तो चलिए हम आते हैं मुद्दे की बात पर, बुक ऑफ पॉजिटिव एस्पेक्ट्स। देखिए सबसे पहले एक ऐसा नोटबुक खरीदिए, उसका कलर आपके लिए बहुत अच्छा हो, यानी कि आपका फेवरेट कलर का नोटबुक हो, आपकी राइटिंग स्पेस आपकी फेवरेट हिसाब से हो, आपकी राइटिंग कंफर्टेबिलिटी के हिसाब से हो। अपने पसंदीदा एक नोटबुक खरीदिए और उसका हेडिंग दीजिए my book of positive aspects, ठीक है। Then वहां पर पेज में जाके वहां पर जो पहला पेज है आप उसमें एक हेडिंग दीजिए, हो सकता है वो कोई भी डेट हो, कोई भी जगह हो, कोई भी पर्सन हो, जिसको सोचने से, जिसका याद आने से आपको अच्छा फील हो रहा है। देखिए कोई ज़बरदस्ती नहीं है, आप याद कीजिए, अगर नहीं आ रहा है रहने दीजिए, अगर आ रहा है तो लिखिए, उसको हेडिंग दीजिए। हेडिंग देने के बाद उसको डिस्क्राइब कीजिए, उस पर्सन के साथ, उस जगह के साथ या फिर उस डेट के साथ आपको क्यों इतना लगाव है, उस दिन क्या-क्या हुआ था जो आपको बहुत पसंद है, उस पर्सन के साथ, उस पर्सन को आप क्यों इतना चाहते हैं।
उसके अंदर आपको क्या-क्या अच्छाई दिखती है और वो जगह या फिर वो डेट में और क्या-क्या अच्छा होता तो आपको अच्छा लगता। इन सारी चीज़ों को आप लिखना शुरू कीजिए। ये हो सकता है आपको 15 से 20 मिनट तक लगेगी, लगेंगे। देखिए, जब आप इस तरह की फीलिंग्स को 15 से 20 मिनट तक कंटिन्यू करते हैं, 15 से 20 मिनट कम टाइम नहीं होता दोस्तों। 17 सेकंड में हमारी जो लाइफ एनर्जी है वो एक्टिवेट हो जाती है, तो 15 से 20 मिनट बहुत होता है। जब आप इतना देर तक आप एक फीलिंग्स को पकड़ के रखते हैं तो आप उसी फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट करने लगेंगे, आपको और ज़्यादा अच्छी चीज़ें याद आने लगेंगी। ऐसा होता है ना, एक अच्छी चीज़ अगर आप थोड़ी देर के लिए याद करते हैं तो उससे जुड़ी और बहुत सारी अच्छी चीज़ें आपको याद आती है, आती है एग्जैक्टली वैसे ही। तो जब आप इस चीज़ को लिखेंगे, ब्रीफली डिस्क्राइब करेंगे, तो आप और अच्छी चीज़ें आपको याद आती रहेंगी और आप उसी मोड में जाते रहेंगे, उस फ्रीक्वेंसी में जाते रहेंगे। और जैसे ही आपकी फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी, आप एक दूसरे फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट करने लगेंगे, तो आपकी जो थ्री डी सिचुएशन है वो भी चेंज होना शुरू होगा अगर आप इस चीज़ को प्रैक्टिस करते रहेंगे। क्योंकि अगर आप अच्छी चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देंगे, ज़्यादा फोकस करेंगे, तो और अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में आएगी। और आप उस पॉजिटिव एस्पेक्ट वाले बुक में फिर से अगर कोई पर्सन आ जाता है जो आपको अप्रिसिएट करता है, आपको अच्छा लगता है, फिर से अगर कोई डेट आ जाता है, फिर से कुछ ऐसे जगह आप जाते हैं जहाँ फिर आपको अच्छा लगता है, फिर आप उस बुक को कंटिन्यूसली लिखते जाइए, ऐसे जगहों को, ऐसे डेट को, ऐसे पर्सन को याद करते रहिए। देखिए, एक, एक जन एक पेज अगर आप लिखेंगे तो आपको बहुत सारी धीरे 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 आप वरीड मत होइए कि इतना बड़ा बुक है, इसमें इतना सारा डेट मैं कहाँ से लाऊंगी। वरीड मत होइए, आप सिर्फ पहला पेज शुरू कीजिए। जब आप पहला पेज शुरू करेंगे, जब आप पह, पहली बार याद करने की कोशिश करेंगे, तो वही वही वाइब्स आपको और भी बहुत सारे डेट, बहुत सारे पर्सन, बहुत सारे सिचुएशन के बारे में वो बुक ही आपको बताएगी, वो आपकी वाइब्रेशन ही आपको बताएगी। ठीक है? देखिए, अपनी इमोशनल गाइडेंस सिस्टम को आपको गाइड करने दीजिए, मत सोचिए बहुत ज़्यादा। एक पेज आप लिखना शुरू कीजिए। ये बहुत ही बढ़िया प्रोसेस है आपकी फोकस को चेंज करने के लिए। आपका इमोशनल सेट पॉइंट जो फ्रस्ट्रेटेड है, आप जो इरिटेट फील कर रहे हैं, आप जो इम्पेशेंस फील कर रहे हैं, वहाँ से हट के थोड़ा सा पॉजिटिविटी, थोड़ा सा अप्रिसिएशन, थोड़ा सा अच्छी फीलिंग्स की ओर आपकी फोकस जाते हैं इस प्रोसेस के ज़रिए। देखिए, ये बहुत ही बढ़िया प्रोसेस है और आप इसको बहुत ही केयरफुली एंड माइंडफुली इसको 15 से 20 मिनट तक यूज कीजिए। और जैसे कि हमने बोला, इतने सारे पेज है, इतने सारे डेट हम कहाँ से लाएंगे, ये सोचने का काम आप आपका नहीं है, ठीक है। ये सोचने का काम आपके दिमाग का है, आपके वाइब्स का है, आपके हाईएस्ट वर्जन के हैं। उसके ऊपर विश्वास रखते हुए आप अपना काम करते जाइए, आप अपने इमोशनल सेट पॉइंट पर हमेशा ध्यान रखते जाइए और उसको बढ़ाने में लगे रहिए, ठीक है। बाकी की चीज़ें देना यूनिवर्स का काम है, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रोसेस को ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेडली हम लेना नहीं चाहते, सिंपल सी बात है, जहां आपकी attention, where your attention goes energy flows, and where your energy flows your life goes. So simple. तो इसी सिंप्लिसिटी के साथ प्रोसेसेस को अच्छे से, दिल से, बिना दिमाग लगाए हुए, बहुत बिना बहुत ना सोच के प्रोसेसेस को दिल से यूज कीजिए और हमें कमेंट में आके बताइए कि आपके लिए ये सारे प्रोसेसेस कितना बेनिफिशियल हो रही है और आपके लाइफ में क्या-क्या बदलाव हो रही है। सो, दोस्तों, इसी के साथ हम आज के चैप्टर को ख़त्म करते हैं। बुक के थ्रू ज़रूर जाइए और अगर आपको इस चैप्टर में से, बुक में से और कुछ मिलते हैं तो भी कमेंट में हमारे साथ शेयर कीजिए, हमें बहुत खुशी होगी। नेक्स्ट हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.